दोस्तों मैं विशेक आपका विशेक ट्यूटिरियल पर स्वागत करता हूँ तो आज की यूपी बोड़ वालों के लिए बहुत वरी ख़वर निकल के सामने आ रही है कि उनके रिजल्ट जो हैं बहुत जल्ड आने जा रहे हैं अब कुछ लाइब तस्वीरे आई है कॉपी जांच जांँ हो रहे हैं वो तस्वीरे भी आपको दिखाने जा रहा हूँ तो सबसे पहले आप लोग को बता दूँ कि अगर आप चैनल पर पहली बार है तो ऐसे ही ख़वर पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर ले बार को पांच कंद्रों पर सुरू हो गया है आजी की खबर ही ये पहले दीन मुल्यांकन के बारे में पर सिच्छन देने के साथ ही कॉपियों को बिवस्तित करने का कार हुआ मुल्यांकन की तैयारी के बाद देर से मुल्यांकन का कार सुरू हुआ पहले दिन मुल्यांकन की सुरुआत हुई और दीन भर में करीव एक हजार कॉप्यों का मुल्यांकन हुआ है अभी तक में जिला बिद्याले निरिच्छक अनुप कुमार ने सहीदी आजम भगसी इंटर में मुल्यांकन कारे का निरच्छन किया उन्होंने लोगों को मुल्यांकन के बारे में बताने के साथ ही सतरक्ता के बारे में भी जनकारी दी जिले के GIC, GGIC, स्री गांधी बिद्याले इंटर कॉलेज, रेलवे कॉलनी सहीदे आजम भगसी इंटर कॉलेज, जीगर मेमोरियल इंटर कॉलेज में 2000 से दिक परिच्चकों को UP बोर्ड के मुल्यांकन का कार करना है पहले दिन मुल्यांकन कार सिप सुवारं प्रिकिरिया तक ही सिमित रहा, 1000 के करीब कॉफियों का मुल्यांकन ही हुआ, मंगल बार को मुल्यांकन के कार में तेजी आएगी, माना जा रहा है कि एक दिन में 25,000 से दिक कॉफियों का मुल्यांकन होने पर ही 33 मुल्यांकन कार पूर माते पर दिखा कैसी चग तो मुह पर रुमाल तक बांदे रहें इसके अलाबा एक दूसरे से दूरी बनाते दिखें फिलहाल बोर्ड पर इच्छा को तर पुस्तिकाओं का मुल्यांकन कार होने के कारण सिचके ने तो कार सुरू कर दिया है लेकिन उनका मन कम ही लग रहा है फिलहाल डी आई ओएस ने हर इस्तिती में सदक्ता बनाए रखने का निदेश दिया है तो आप देख सकते हैं कि आप लोग का रिजल्ट का जो परिकिरिया है वो सुरू हो गया है तो क्योंकि घर पे कौपी चेक हो रहा है सभी का तो आप लोग से अनरोध है कि रिजल्ट को लेकर अब तयार हो जाए ठीक है तो मिलते हैं ऐसे ही अपडेट के साथ अगले वीडियो में थैंक्स फॉर वाचिंग दिस वीडियो